हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? मैं उम्मीद करता हूं कि आप सब लोग अच्छे होंगे और आपकी तैयारी भी बेहतरीन तरीके से चल रही होगी। जो लोग अच्छे नहीं हैं वह सबसे पहले अपने हेल्थ का ध्यान रखें, उसके बाद अपने करियर का ध्यान रखें और तीसरे नंबर पे अपने जीवन से जुड़ी हुई अन्य चीज़ों का ध्यान रखें। तो साथियों, यदि आपने हमारे थंबनेल को देखा होगा तो निश्चित तौर पे क्लियर हो गया होगा कि आज हम लोग क्या बात करने वाले हैं। तो आज से हम लोग दरअसल एक नए टॉपिक की शुरुआत करने वाले हैं जो कि UGC NET paper one का हिस्सा है। तो यदि आप हमारे पुराने छात्र हैं तो आपको पता होगा कि हम लोगों ने पेपर वन के सिलेबस में से लगभग दो तीन टॉपिक के बारे में हम लोगों ने अध्ययन किया था और अब से एक दो महीना पहले हम लोगों ने एक टारगेट मई 2021 करके एक सीरीज की शुरुआत की थी, जिसमें हम लोगों ने बात किया था पेपर वन के कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स के बारे में। वह टॉपिक्स कम्युनिकेशन से भी रिलेटेड थे, कुछ Research Aptitude से थे, कुछ टीचिंग एप्टीट्यूड से थे और कुछ लॉजिकल रीजनिंग से भी थे, कुछ आईसीटी से भी थे। लेकिन वह सीरीज चलता ही रहेगा क्रैश कोर्स के तौर पे। आज से हम लोग Research Aptitude की शुरुआत करेंगे। यह बिल्कुल एक अलग, कम्प्लीटली एक अलग सीरीज होगा। जिस तरीके से हम लोग टीचिंग एप्टीट्यूड पे विस्तार में बात किए थे, बिल्कुल उसी तरीके से Research Aptitude पे भी हम लोग विस्तार में चर्चा करेंगे। तो अभी चूँकि पर्याप्त समय है, अभी पता नहीं एग्ज़ाम कब होने वाला है। आप देखोगे कि यूपीएससी का प्री जो एग्ज़ाम 27 जून को होने वाला था उसे 10 अक्टूबर तक कर दिया गया है। तो आप यह मान कर चलो कि अगस्त सितंबर तक ही एग्ज़ाम हो पाएगा नेट का, उससे पहले तो होना शायद असंभव सा लग रहा है, होना भी नहीं चाहिए। तो पर्याप्त समय है, आप अभी से बेहतरीन तैयारी कर सकते हैं। तो आइए फिर बिना देर के हुए आज से हम लोग एक नए टॉपिक की शुरुआत करते हैं। तो आज के वीडियो में आगे बढ़ने से पहले यदि आप चैनल पे पहली बार आए हो तो I hope कि आपने पुराने वीडियोस को नहीं देखा होगा, तो आप जा कर के प्लेलिस्ट से सभी वीडियोस को देख लेना और साथ में नोट्स तैयार कर लेना और साथ ही साथ इस चैनल को अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कर देना और सब्सक्राइब कर लेना। तो आइए फिर शुरुआत करते हैं। तो देखो, सबसे पहले मैं आपको, मैं आप सभी को हमेशा कहता हूं कि आप जब भी किसी भी वीडियो को देखने के लिए बैठते हो तो अपने पास में दो चीज़ को हमेशा रखो। एक तो सिलेबस को रखो और दूसरा प्रीवियस ईयर का जो क्वेश्चन पेपर होता है उसको आप हमेशा साथ रखिए, ठीक है, ताकि आपको पता चलता रहे कि आप जो पढ़ाई कर रहे हैं वह कितना आपके लिए फ़ायदेमंद होने वाला है, कितना आपको फ़ायदा कर रहा है और कितना टॉपिक आपको, आप कन्विंस हो पा रहे हैं उससे और कितनी सारी चीज़ें आपको समझ में आ रही है। मतलब रेलेवेंसी को चेक करना है तो इन दो चीज़ों को हमेशा अपने साथ रख करके पढ़ाई करने की कोशिश कीजिएगा।
तो अभी आप पेपर वन का सिलेबस निकाल लीजिए। जब आप सिलेबस निकालोगे तो यूनिट थर्ड में जाओगे तो वहाँ पर आपको Research Aptitude मिलेगा, जिसमें हम लोगों को मुख्य तौर पे छः चीज़ें पढ़नी है। आप देखो कि छः बिंदु में उसको विस्तार में बताया गया है। पहला जो बिंदु है उसमें रिसर्च के बारे में बताया गया है कि आप उसके मीनिंग को आपको जानना है, उसका types को जानना है एंड कैरेक्टरिस्टिक्स को जानना है, जो रिसर्च, रिसर्च का जो सिग्निफिकेंस होता है उसको जानना है हमें। उसके अलावा पॉजिटिविज्म को जानना है। उसके बाद पोस्ट पॉजिटिविस्टिक अप्रोच है जो रिसर्च में ही पढ़ना है हमें, उसको भी पहले यूनिट में रखा गया है। उसके अलावा Research Aptitude में हमें पढ़ना है मेथड ऑफ रिसर्च के बारे में, ठीक है। मेथड ऑफ रिसर्च के बारे में, मेथड ऑफ रिसर्च में क्या होता है कि रिसर्च करने के लिए हम लोग कौन-कौन से विधि का इस्तेमाल करते हैं, उन तमाम सारे विधियों के बारे में यहाँ पर अध्ययन करेंगे। उसके बाद तीसरे नंबर पे जहाँ से एक सवाल हमेशा पूछा जाता है, जिस पे हमने वीडियो भी बनाया था, यदि आपने देखा है तो आपको क्लियर हो गया होगा, स्टेप्स ऑफ रिसर्च, यानी कि जब हम लोग किसी भी टॉपिक पे रिसर्च करते हैं तो उसके कितने सारे स्टेप हैं। ऐसा नहीं कि आ-, आप डायरेक्ट जा कर के रिसर्च करने लगते हो, स्टेप वाइज आप काम करते हैं। तो स्टेप्स ऑफ रिसर्च हमें पढ़ना है और इसी में हमें पढ़ना है थेसिस एंड आर्टिकल राइटिंग, यानी थेसिस जो राइटिंग होता है वो क्या होता है और आर्टिकल जो हम लोग लिखते हैं वह क्या होता है, उन दोनों में क्या अंतर है। और इसी में आप देखना थेसिस होता है, आर्टिकल होता है, एक डिजर्टेशन होता है, जिसके बारे में भी हम लोग पढ़ेंगे। डिजर्टेशन थेसिस का एक छोटा रूप है, इसको एमफिल में लिखा जाता है इंडिया में और थेसिस को पीएचडी में लिखा जाता है, ठीक है। चलो आगे बात करते हैं। इसमें हम लोग को एक और पढ़ना है और वह है application of ICT, information and communication technology का रिसर्च के फील्ड में क्या इस्तेमाल है, इसको भी हमको इस टॉपिक में अध्ययन करना है। और लास्ट बट not least इसमें हमें अध्ययन करना है रिसर्च एथिक्स के बारे में, यानी कि जब आप शोध करते हो, हिंदी में बात करें तो शोध नैतिकता क्या होता है, रिसर्च जब आप करते हैं तो उसमें मोरालिटी का क्या इंपॉर्टेंस है, उसके बारे में भी हमें यहाँ पर अध्ययन करना है। आगे बढ़ते हैं और इसमें और आगे देखते हैं। तो अब हम लोग स्टार्ट करते हैं। मेरे ख्याल से इसमें और कुछ ज़्यादा आपको नहीं जानना है। कुछ टॉपिक वगैरह और है, जैसे कि मान लो हाइपोथेसिस क्या होता है, उसके साथ साथ लेख क्या होता है, आ, संगोष्ठी क्या होता है, सिंपोजियम क्या होता है, वर्कशॉप क्या होता है, ये तमाम सारे चीज़ यहाँ पे हम लोग पढ़ेंगे। उसके अलावा जब आप थेसिस लिखते हो तो उसमें दो तीन स्टाइल होता है। मुख्य तौर पे तीन स्टाइल से सवाल पूछा जाता है। एक एपीए होता है और एक एमएलए और एक शिकागो, ठीक है। शिकागो हालांकि चलता नहीं है ज़्यादा इंडिया में, एपीए और एमएलए ही चलता है, लेकिन डीयू में शिकागो का आ, चलता है थोड़ा बहुत। तो आप हम तीनों का अध्ययन करेंगे, इसलिए आप घबराइएगा नहीं।
अब हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो स्टार्ट हम लोग कहाँ से करेंगे? स्टार्ट हम लोग करेंगे रिसर्च के definition से। क्योंकि अब देखो आप उबना नहीं, वीडियो लंबा हो सकता है और वीडियो चूँकि आपको पता होगा कि हम लोग हमेशा डेप्थ में पढ़ाई करते हैं, इसलिए आप टाइम को लेकर के यह मत सोचना कि टाइम बहुत कंज्यूम हो रहा है। आ, जो भी हम लोग पढ़ेंगे उसमें क्वालिटी होगा और विस्तार से पढ़ेंगे ताकि एक बार आप पढ़ लो तो फिर आपको पढ़ने की आवश्यकता नहीं पड़े। आप ऐसा पढ़ो कि फिर आप अपने भाई बहन को या फिर आपके जो दोस्त वगैरह हैं उन सभी को आप खुद उस टॉपिक को पढ़ा सको। तो आइए फिर स्टार्ट करते हैं पहले यूनिट से, यानी रिसर्च क्या होता है, रिसर्च का मीनिंग क्या होता है, रिसर्च का definition क्या होता है, रिसर्च के क्या-क्या सिग्निफिकेंसेज हैं और types के बारे में। हालांकि types तो एक, उस पर एक अलग वीडियो करेंगे क्योंकि types बहुत ज़्यादा है इसमें, इसीलिए उस पर एक अलग सा वीडियो करेंगे। फ़िलहाल हम लोग इसके definition के बारे में बात करते हैं। चूँकि रिसर्च के कई सारे definition है, बहुत सारे लोगों ने अपने अपने हिसाब से definition दिया है, इसीलिए आप इसको लिखने की कोशिश कीजिएगा। और ध्यान रखना, लिखने से ज़्यादा आप समझने की कोशिश करना, क्योंकि एक बार आप समझ लोगे तो चीज़ें याद हो जाएंगी और लिखोगे तो चूंकि कॉपी में ही रहेगा। इसका मतलब यह नहीं कि आप लिखो नहीं, लिखना ज़रूरी है ज़्यादा दिनों तक चीज़ों को याद रखने के लिए। एकदम इन शॉर्ट आपको बोला जाए तो आप कह सकते हो research in common parlance refers to a search for knowledge. ठीक है, रिसर्च क्या है, एक प्रकार का सर्च है। ठीक है, सर्च फॉर नॉलेज। बहुत दिनों बाद पैड पे लिख रहा हूँ तो थोड़ा सा हैंडराइटिंग को लेकर आप मैनेज कर लेना। ठीक है, सर्च फॉर नॉलेज एकदम इन शॉर्ट आपको बोलना हो तो आप कह सकते हो, या फिर आप ऐसा भी कह सकते हो कि research is a scientific and systematic search for pertinent information on a specific topic. यह भी कहा जा सकता है। देखो जो भी मैं बोल रहा हूँ वो सभी के सभी डिफिनेशंस हैं, तो आपके एग्जामिनेशन में कोई भी बिंदु को डाल दिया जाएगा तो आप इन चीज़ों को लिखते चलना हमारे साथ। ठीक है, और कोशिश करना कि जो इंग्लिश टर्म मैं यूज़ करता हूँ उसको आप मेंशन कर लेना अपने नोट्स में, क्योंकि आप यहाँ पर जो हिंदी में सवाल दे दिया जाता है तो Research Aptitude में हिंदी माध्यम के बच्चे भी कंफ्यूज हो जाते हैं, इसलिए थोड़ा सा देखने की कोशिश करना। अब हम लोग बात करते हैं कि रिसर्च को कई लोगों ने चूँकि डिफाइन करने की कोशिश की है, तो हम लोग नेम वाइज, ठीक है, मैं साथ ही साथ नेम लिखते चलूँगा कि फलाना आदमी ने ये रिसर्च के बारे में इस तरीके की परिभाषा दी है। तो पहले नंबर पे बात करते हैं, पहला जो व्यक्ति है जिसका नाम है क्लिफोर्ड वुडी, लिखिएगा क्लिफोर्ड Woody, Clifford Woody. Clifford Woody ने रिसर्च के बारे में कहा, आप लिखना कि research comprises defining and redefining problems. ठीक है, मैं इसमें पॉइंट कर रहा हूं, देखो defining and redefining, redefining problems. अब एक बात तो आपको पता होना चाहिए कि आप किसी भी टॉपिक पे रिसर्च करते हो तो वह फुल एंड फाइनल नहीं होता है, उस पर फिर से बाद में सर्च किया जाएगा, इसीलिए उसका नाम ही होता है रिसर्च। जिस पे आप, जिस टॉपिक पे आप रिसर्च किए हो, ऐसा नहीं कि उस टॉपिक पे आपका रिसर्च लास्ट रिसर्च होगा, वह लास्ट रिसर्च नहीं होगा, उसी में से फिर अलग तरीके के रिसर्च क्वेश्चन निकलेंगे और उस पर फिर से रिसर्च किया जाएगा, इसीलिए उसका नाम रिसर्च रखा जाता है, सर्च नहीं। ठीक है, तो इस बात को हमेशा ध्यान रखना, रिसर्च कभी भी ख़त्म नहीं होता है। जिस तरीके से आप रिसर्च करते हो तो उस टॉपिक पे पहले कई लोगों ने जो काम किया है, रिसर्च किया है, उनके तमाम सारे रिव्यूज़ को या फिर उनके लिटरेचर्स का आप अध्ययन करते हैं और उनको कोट करते हैं अपने रिसर्च में, जो भी आपका थीसिस होगा या डिजर्टेशन होगा उसमें, और आप उनमें देखते हैं कि यहाँ पर कौन-कौन सा रिसर्च प्रॉब्लम है, यानी कहाँ कहाँ पे कमियाँ रह गई है, और उन तमाम सारे सवालों को आप उजागर करते हैं और अपने रिसर्च में उसको शामिल करते हैं। तो क्लिफोर्ड वुडी ने ही कहा कि research comprises defining and redefining problems, formulating hypothesis और सजेस्टेड सॉल्यूशंस। ठीक है, इसमें हम लोग एक हाइपोथेसिस भी तैयार करते हैं और, अ, सॉल्यूशन भी हम लोग सजेस्ट करते हैं। एक सेकेंड, ये क्या हो गया? अच्छा वो अभी तो वीडियो ही कट जाता। हाँ ठीक है, फॉर्मुलेटिंग हाइपोथेसिस एंड इसमें हम लोग एक कंक्लूजन तक भी पहुंचते हैं, रीचिंग अ कंक्लूजन। ठीक है, तो ये तमाम सारी चीज़ें हैं क्लिफोर्ड वुडी ने कहा है। दूसरे नंबर पे लिखिएगा, दूसरा जो व्यक्ति है उसने कहा है, व्यक्ति का नाम लिख लीजिए, उन दोनों ने सामूहिक तौर पे, संयुक्त तौर पे, ज्वाइंटली उन्होंने एक डिफिनेशन दिया है, लिखिएगा डी स्लीसिंगर, नाम स्पेलिंग आप देख लेना, नहीं देख क्या लेना, मतलब मैं सही लिख रहा हूँ, N M Stephenson, N M Stephenson. अब देखो कई लोग के दिमाग में आ सकता है कि Research Aptitude पे यदि हमको किताब पढ़ना हो तो देखो आपको जब जेआरएफ करना ना तो Research Aptitude पे स्पेशली कोई किताब पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, आप उतना माथापच्ची मत करो। लेकिन यदि आपके मन में भूत सवार हो ही गया है कि Research Aptitude पे हमें कोई किताब चाहिए स्पेशली पढ़ने के लिए, तब आप डी एस कोठारी का एक किताब है, उस किताब को आप पढ़ सकते हो। डी एस कोठारी बोल रहा हूँ यार, सी आर कोठारी का किताब है, ठीक है। सी आर कोठारी ने रंजीत गर्ग के साथ मिलकर के एक किताब लिखा है, उस किताब का नाम ही है research methodology methods and techniques. यदि आप इस पे पूरा महारत हासिल करना चाहते हो तब इस किताब को पढ़ना। हालांकि जहां से मैं पढ़ा रहा हूं उसमें तीन चार सारे किताबों को मैं मिलाकर पढ़ा रहा हूं, इसलिए आपको कोई अलग से किताब पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। साथ में आप के वी एस मदान को पढ़ते चलिए, उतना काफ़ी है।
आगे बढ़ते हैं। डी स्लिंगर ने एंड एम स्टेफेंसन ने कहा, कहाँ कहा, social science, encyclopedia of social science में रिसर्च का definition दिया और उसमें उन्होंने कहा कि the manipulation of things, concepts और symbols for the purpose of generalising to extend, correct और verify knowledge, whether that knowledge aids in construction of theory और in the practice of an art. मतलब कहता है कि सोशल साइंस के इंसाइक्लोपीडिया में एम स्टेफेंसन ने definition दिया कि चीज़ों को मैनिपुलेट किया जाता है रिसर्च में, ठीक है, उसमें एक नए कॉन्सेप्ट का निर्माण किया जाता है और सिंबॉलिकली उसको यूज़ किया जाता है और उसका भी एक अपना पर्पस होता है जिसमें हम लोग प्रॉब्लम को जनरलाइज करते हैं। यदि आप जनरलाइजेशन का मतलब नहीं समझते हैं तो आप वीडियो हमारा देख सकते हैं, मैंने पढ़ाया था उसमें सामान्यीकरण, जो कि इतिहास के यदि आप विद्यार्थी हो तो आपको पता होगा कि हिस्टोरियोग्राफी में एक टॉपिक ही पढ़ना, इस पर लगभग हम लोगों ने एक से डेढ़ घंटे में बात किया था। यदि आप उस टॉपिक को देख लोगे तो ज़िंदगी भर फिर आपको सामान्यीकरण पे पढ़ने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आप किसी को पढ़ा सकते हो। तो यह दो तरीके के definition है और definition पे चलते हैं जो कई लोगों ने दिया है। और, और definition की यदि बात करें तो आप लिख सकते हो जेम्स ट्रेवर, ठीक है, तीसरे नंबर पे लिखिएगा। तीसरा जो व्यक्ति है उसका नाम है James Trevor. James Trevor, handwriting कितना खराब हो गया कुछ ही दिनों में, सॉरी ट्रेवर कह रहा हूँ, जेम्स ड्रेबर, ठीक है, जेम्स ड्रेबर, ड्राइवर मत लिख लेना ना, जेम्स ड्रेबर। इन्होंने कहा कि किसी क्षेत्र में ज्ञान तथा सत्यापन हेतु की जाने वाली क्रमबद्ध खोज ही अनुसंधान है, ठीक है। मतलब कहता है किसी भी फील्ड में, ठीक है, किसी भी फील्ड में सिस्टमैटिक, ठीक है, सिस्टमैटिकली जो भी हम लोग रिसर्च करते हैं, खोज करते हैं, दरअसल वही अनुसंधान है। और खोज हम लोग किस लिए करते हैं? नॉलेज के लिए, नॉलेज के लिए, या फिर पहले से हमने जो परसेप्शन तैयार किया है या फिर जो हमने कॉन्सेप्ट तैयार किया है उस कॉन्सेप्ट को सत्यापित करने के लिए, उस कॉन्सेप्ट को प्रूव्ड करने के लिए, ठीक है। तो जेम्स ट्रेवर का क्या कहना था, मेरा ख्याल है कि यह भी आपको समझ में आ गया होगा। चौथे नंबर पे लिखिएगा, चौथा व्यक्ति है रेडमैन, ठीक है, चौथा व्यक्ति है रेडमैन। रेडमैन ने रिसर्च के बारे में कहा कि अनुसंधान नवीन ज्ञान प्राप्त करने हेतु एक व्यवस्थित प्रयास है। मतलब कहता है कि research is a systematic approach, research is a systematic approach to gain new knowledge, अगले नंबर पे बात करते हैं, पांचवें नंबर पे बात करते हैं और पांचवा लिखिएगा ट्रेवर्स। ट्रेवर्स, वहां पे जेम्स ड्रेवर था, यहाँ पे ट्रेवर्स है। ट्रेवर्स ने क्या कहा लिखिएगा, अनुसंधान वह प्रक्रिया है जो शैक्षणिक परिस्थितियों में एक व्यवहार संबंधी विज्ञान के विकास की ओर अग्रसर होती है। यह भी मिला जुला करके आप देखोगे कि जितने भी लोग डिफिनेशन दे रहे हैं, यदि उनके कोर हिस्से को देखोगे, उनके कोर मैसेज को देखोगे, तो कहीं ना कहीं एक ही जगह पे पॉइंट आउट होता है कि न्यू न्यू नॉलेज को गेन करने के लिए, नए ज्ञान को गेन करने के लिए, नए ज्ञान को सत्यापित करने के लिए हम लोग एक सिस्टमेटिकली अप्रोच के साथ एक रिसर्च करते हैं और उसके थ्रू जो हमें ज्ञान प्राप्त होता है वो दरअसल वही रिसर्च होता है। आगे बात करते हैं, एक व्यक्ति हैं जिनका नाम है बेवेस्टर, उनका भी डिफिनेशन लिख लीजिए छठे नंबर पे, बेवस्टर, ठीक है। बेवेस्टर ने कहा है, बेवेस्टर ने कहा कि अनुसंधान केवल सत्य के खोज के लिए नहीं है, बल्कि यह दीर्घकालीन सघन और सादृश्य संधान है। मतलब कहता है कि जो रिसर्च है वह केवल सत्य के खोज के लिए नहीं है, बल्कि यह एक लंबे समय के लिए, ठीक है, लंबे समय के लिए किया गया रिसर्च है, ताकि आगे आने वाला समय में कोई व्यक्ति रिसर्च करेगा तो आपके द्वारा जो किया गया रिसर्च है उसको रिव्यू ऑफ लिटरेचर के तौर पे, लिटरेचर रिव्यू के तौर पे उसका इस्तेमाल करेगा, सोर्स के तौर पे उसका इस्तेमाल करेगा, चाहे वो प्राइमरी सोर्स के तौर पे हो, चाहे वो सेकेंडरी सोर्स के तौर पे हो। तो वेबस्टर की भी परिभाषा मेरे ख्याल से आपको समझ में आ गई होंगी। और रिसर्च का जो आप देखो ना, रिसर्च दो शब्दों से बना है, तो इसमें समझने की ज़रूरत नहीं है। री प्लस सर्च, री का मतलब होता है क्या? री का मतलब होता है अगेन एंड अगेन, यानी कि बार बार, और सर्च का मतलब खोज करना, यानी किसी टॉपिक पे जब बार बार हम लोग खोज करते हैं। जैसे कोई व्यक्ति एंशिएंट इंडिया में मॉडर्न इंडिया पे रिसर्च करना चाहता है, तो चूंकि मॉडर्न इंडिया पे बहुत सारे लोगों ने काम किया है, प्राचीन भारत के कई ऐसे महारत प्राप्त हिस्टोरियन हैं जिन्होंने एंशिएंट इंडिया पे मॉडर्न इंडिया, मॉडर्न इंडिया कह रहा हूँ, मौर्यन इंडिया पे रिसर्च करने का काम किया है, मौर्यकालीन भारत पे रिसर्च करने का काम किया है। लेकिन फिर भी आज के दौर में भी कई सारे रिसर्च स्कॉलर मौर्यकालीन पीरियड पे, मौर्यकालीन जो व्यवस्थित चीज़ें थी, मौर्यकालीन जो इतिहास रहा है उस पर रिसर्च करने का काम कर रहे हैं। तो रिसर्च दरअसल होता ही है इसीलिए ताकि वो बार-बार होता रहे, ठीक है। तो पाँच छः डिफिनेशन हुआ, कुछ और लिख लेते हैं, एक दो और लिखने की कोशिश करते हैं, ठीक है। एक व्यक्ति हैं जिनका नाम है, छठे नंबर पे लिखिएगा, रामेल जे फ्रांसिस।
फ्रांसिस। फ्रांसिस ने क्या कहा? फ्रांसिस ने कहा कि अनुसंधान नवीन सूचनाओं या संबंधों की खोज हेतु सावधानी पूर्वक किया गया शोध है। अब तो बात वही है ना, आप देखो यह भी वही बात कर रहे हैं, ट्रेवर्स ने भी वही बात किया, लगभग सबकी बातें वही है, शब्द ये लोग अपने अपने तरीके से बदल ले रहे हैं। ये लोग कर रहे हैं कि न्यू नॉलेज को, ठीक है, न्यू नॉलेज को या फिर न्यू इंफॉर्मेशन को, ठीक है, न्यू इंफॉर्मेशन को प्राप्त करने के लिए जिस प्रक्रिया का हम लोग इस्तेमाल करते हैं उसी को दरअसल रिसर्च कहा गया है। तो बात तो घूम फिर करके वही आ रहा है, यह भी वही बात कर रहे हैं जो आगे, जो पीछे में हमने सभी को पढ़ा, जो जिन सभी लोगों ने बात किया वही बात फ्रांसिस ने भी की है। तो इसमें और कुछ जानने की आपको आवश्यकता नहीं है, इतने तमाम सारे इसके डिफिनेशंस थे। और एक दो देख लेते हैं जिन लोगों ने डिफाइन करने की कोशिश की है। मान लो कि हूबहू उनके नाम से पूछ दिया जाए तो अब आपको याद तो रहना चाहिए कि किस व्यक्ति ने क्या कहा था। एक व्यक्ति के बारे में लिखिएगा, उसका नाम है J W Creswell. J W Creswell. यदि आप के बी एस मदान पढ़ोगे तो उसमें इस, आ, यह definition आपको मिल जाएगा। के बी एस मदान ने इनके definition को शामिल किया है। लिखिएगा, अनुसंधान किसी विषय के बारे में जानकारी को एकत्रित करने एवं उसका विश्लेषण करने की प्रक्रिया है। क्रॉसवेल ने कहा कि किसी भी subject के बारे में, ठीक है, किसी भी subject के बारे में इंफॉर्मेशन को कलेक्ट करना, इंफॉर्मेशन को कलेक्ट करना और उसके साथ ही साथ उसका एनालिसिस करना, यह जो प्रक्रिया है इस प्रक्रिया को ही रिसर्च कहते हैं। ऐसा किसने कहा? जे डब्ल्यू क्रॉसवेल ने कहा। समझ में आ गई बात? एक definition और लिखिएगा जो के वी एस मदान में ही शामिल किया गया है आठवें नंबर पे, और लिखिएगा उसका जो सोर्स है वह है एडवांस लर्नर्स डिक्शनरी। उसमें कहा गया है कि अनुसंधान विशेष रूप से नए तथ्यों की खोज के लिए एक सावधानीपूर्ण जांच है। वही बात है, ठीक है, एडवांस लर्नर डिक्शनरी सेम बात कहा गया है कि जो रिसर्च क्या है, न्यू फैक्ट्स को खोज करने के लिए, ठीक है, न्यू फैक्ट्स को फाइंड आउट करने के लिए, उनका खोज करने के लिए एक सिस्टमैटिक तौर पे, ठीक है, एक सिस्टमैटिक तौर पे किया गया जांच दरअसल रिसर्च कहलाता है। तो इतने सारे इसके डिफिनेशंस थे, और एक दो के बारे में देख लेते हैं। यदि किसी और ने डिफाइन करने की कोशिश की है तो मेरा ख्याल है कि उसके बारे में भी आपको लिख लेना चाहिए। नौवें और दसवें नंबर पे लास्ट बट not list, मेरे पास जितना रिसोर्स है उन तमाम रिसोर्स को हम कलेक्ट करके आपको पढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं, तो उसके बारे में भी लिख लीजिएगा। हो सकता है यहाँ से ही सवाल ये लोग पूछ दें, तो फिर ऐसा ना हो कि आपका आंसर छूट जाए, आपका जेआरएफ होना चाहिए, हमारा मुख्य उद्देश्य यही है। तो नौवें नंबर पे बात करते हैं। नौवां जो definition की बात की जाए वह व्यक्ति हैं जिनका नाम है मैकग्रेथ और वाटसन।
मैकग्रेथ और वाटसन, शेन वाटसन नहीं, वो जिसके बारे में आप इमेजिन कर रहे हो मन में, है ना, मैकग्रेथ और ऐसे बताना शेन वाटसन कहाँ के प्लेयर हैं। मैकग्रेथ और वाटसन के अनुसार उन्होंने कहा कि अनुसंधान एक प्रक्रिया है जिसमें खोज प्रविधि का प्रयोग किया जाता है, जिसमें निष्कर्षों की उपयोगिता हो, ज्ञान की वृद्धि की जाए, प्रगति के लिए जो आपको अप्रिसिएट करे, जो समाज के लिए सहायक हो और मनुष्य को और अधिक प्रभावशाली बना सके, तथा सोसाइटी में जो इश्यूज हैं, जो मनुष्य से रिलेटेड हैं या किसी और चीज़ से रिलेटेड हैं, उन पे वो प्रभावशाली ढंग से रिसर्च करके उस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन निकाल सके। इन शॉर्ट आप देखो, इन्होंने पाँच छः शब्दों को, यानी कि जितने भी लोगों ने अब तक डिफाइन किया, मेरा ख्याल है कि सभी के डिफिनेशन को इन लोगों ने मिक्स कर दिया। इन्होंने क्या-क्या बात कहा? पहला बात कहा कि नॉलेज इन्हांसमेंट के लिए, ठीक है, ज्ञान में वृद्धि होनी चाहिए। दूसरी बात, न्यू फैक्ट्स या न्यू नॉलेज आना चाहिए। तीसरी बात इन्होंने कहा कि जो प्रोग्रेस के लिए, ठीक है, जो प्रोग्रेस के लिए आपको अप्रिसिएट करे, ठीक है, जो प्रोग्रेस के लिए आपको अप्रिसिएट करें। और आगे इन्होंने कहा कि समाज के लिए सहायक हो, जो सोसाइटी के लिए क्या हो, जो सोसाइटी के लिए मददगार हो, ठीक है, सोसाइटी के लिए मददगार हो। जैसे रिसर्च करते हैं ना, जिसे रिसर्च में आप करते हो कि इंडो और अफ्रीका का, ठीक है, भारत और अफ्रीका का क्या संबंध रहा है कॉलोनियल फेज में, तो वह रिसर्च करने से क्या फ़ायदा है? रिसर्च करने से फ़ायदा यह है कि आज के दौर में भारत जब अफ्रीका के साथ अपना वैदेशिक संबंध स्थापित करेगा या सुधारना चाहेगा, तो वह प्रीवियस का जो मतलब अतीत में जो संबंध रहा है अफ्रीका के साथ, उसका अध्ययन करेगा और उसके आधार पे एक निष्कर्ष निकालेगा और उसी के आधार पे फैसला लेगा कि वर्तमान में क्या होना चाहिए। तो रिसर्च का इस तरीके से इम्पोर्टेंस होता है सोसाइटी के लिए, कंट्री के लिए, व्यक्ति के लिए भी, ठीक है। तो मैकग्रेथ और वाटसन ने इस तरीके की बातें की है। तो मेरा ख्याल है कि जिन जिन लोगों ने, जितना भी हमारे पास सोर्स था, लगभग 8-10 लोगों ने जो परिभाषित करने की कोशिश की है, हम लोगों ने सभी के परिभाषा के बारे में बहुत विस्तार से अध्ययन किया है। यदि आप इतना कर लेते हो तो रिसर्च के डिफिनेशन से यदि कोई सवाल पूछता है तो मुझे पूरा भरोसा है कि आपसे सवाल नहीं छूटने वाला है। आप 110% उस सवाल को आप टैकल कर लोगे। तो आज के वीडियो में इतना ही। आज हमने अध्ययन किया है रिसर्च के डिफिनेशन के बारे में। अगली बार जब अगले क्लास में आप आइएगा, अगला जब वीडियो डालूंगा तो उससे पहले आप इसको बढ़िया से पढ़ लीजिएगा, नोट्स तैयार कर लीजिएगा और साथ ही साथ आप सवाल को प्रैक्टिस करते चलिएगा ताकि आपको पता होना चाहिए कि आप जो कुछ भी पढ़ रहे हो उसका कितना फ़ायदा आपको पहुंच रहा है। तो फिर मिलेंगे साथियों अगले वीडियो में। आप सभी से निवेदन है कि आप अपने तमाम दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर कीजिए और चैनल पे नए लोगों को जुड़ने में हमारी मदद कीजिए ताकि हम उनकी भी मदद कर सकें। सो बहुत बहुत शुक्रिया इस वीडियो को देखने के लिए। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप अपना एवं अपनों का ख्याल रखिए और लोगों से प्यार करते रहिए। Thank you very much to watch this video.